अध्याय चार गती, मोशन गती शब्द से आप परिचित हैं गती के कई उधारन हमारे दैनिक जीवन में मिलते हैं जैसे चलना, दोडना, वाहनों का चलना, फल का पेड से गिरना, पक्षियों का उड़ना, इत्यादी यह तो हम जानते हैं कि हर पल हमारे आसपास विभिन वस्तुएं गती में हैं और हम स्वयम भी सदैव स्थिर नहीं रहते गती अनेक क्रियाओं और परिवर्तनों का आधार है और इसके अध्ययन एवं विसलेशन से अनेक बुनियादी सवालों का जवाब मिला है उधारन के लिए रित्व परिवर्तन समझने के लिए हमें सूर्य के चारों ओर प्रित्वी कैसे गती करती है जानना जरूरी है एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचने में किसी वाहन को कितना समय लगता है यह भी गती की समझ दर्शाता है हम प्राय यह कहते हैं कि कोई वस्तु गती में तभी है जब समय के साथ उसकी स्थिती में परिवर्तन होता है पर क्या यह संभव है कि किसी व्यक्ति के लिए एक वस्तु गती शील हो जबकि दूसरे के लिए वह स्थिर हो जैसे यदि आप ट्रेन में बैठे हो तो आपको लगेगा कि अन्य बैठे यात्री स्थिर है और आप भी स्थिर है किन्तु ट्रेन के बाहर खड़े व्यक्ति के लिए ट्रेन और आप दोनों गती में है यदि आप सडक के किनारे खड़े हैं तो आसपास के पेड स्थिर दिखते हैं पर यात्रा करते समय चलती बस से वे गतिशील प्रतीत होते हैं वस्तु गती में है या स्थिर इस पर निर्भर करता है कि अवलोकन कौन वह कहां से कर रहा है इस आधार पर हम कह सकते हैं कि कोई वस्तु गतीशील तब है जब किसी अवलोकन बिंदू के सापेक्ष उसकी स्थिती में समय के साथ नियमित परिवर्तन होता है किसी भी स्थान को अवलोकन बिंदू माना जा सकता है और इसे निर्देश बिंदू कहते हैं दैनिक जीवन में जिन गतियों को हम देखते हैं, उनका अधेयन आसान नहीं है। जब कोई व्यक्ति पैदल चलता है, तो उसके पैरों की गती के साथ साथ उसके विभिन अंग जैसे हाथ सिर आधी भी गती करते हैं। जब कोई वाहन चलता है, तो उसके अलग-अलग पुर्जे बिन भिन गती में होते हैं। जैसे साइकल चलाते समय आपके पैरों की गती, पैडल की गती, चेन की गती, पहियों की गती भिन भिन होती है। सामान्य तह वस्तु के अलग-अलग भाग, अलग-अलग दिशा में गती शील होते हैं और वस्तु के द्वारा तै की गई दूरी उसके आकार की तुलना में बहुत ज्यादा हो सकती है। इस्थिती में वस्तु की रेखिक गती के अध्यान के लिए हम दो सरली करण मान कर आगे बढ़ते हैं। पहला, संपूर्ण वस्तु का प्रतिनिधी एक बिंदु को मान लिया जाता है और उस बिंदु की सरल रेखा में हो रही गती को ध्यान में रखा जाता है। दूसरा, यह बिंदु हम ऐसा चुनते हैं जहां वस्तु का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रत प्रतीत होता है। एक सीधी रेल की पटरी पर ट्रेन की गती, उचाई से गिराने पर पत्थर की गती, सरल रेखिक गती के उधारन है। क्या आप इस सूची में और उधारन जोड सकते हैं।